पब्लिक टिवी आपकी अबाद उत्तपेदेश के जनपत मुरादबाद में पुलिस और बदमाशों के बीच मुद्भेड हो गई मुद्भेड में गोली लगने से घायल बदमाश वा एक सिपाय को जिला स्पताल में भरती कराया गया है पुलिस के उच अधिकारी हत्ते चड़े बदमाश से पूस्ताज में जुटे हैं गायल बदमाश के खिलाफ 17 आपरादिक मामले दर्ज हैं फरार आरोपी की पुलिस तलाश कर रही है मामला जनपत मुरादबाद के थाना बिलारी छेतर का है जापर पुलिस चंदोसी रोड पर चेकिंग अभ्यान चला रही थी तबी बैक पर दो संधिक दिखाई दिये जिने रोकनी की कोशिश की गई तो वे भागने लगे पुलिस ने पीछा करती वे उन्हें सरेंडर करने को कहा तो बदमाशू ने पुलिस पर गोली चला दी जिस पर पुलिस को जब अभी फाइडिंग करनी पड़ी मुट भेड में 25,000 का इनामी मजीज खायल होकर पुलिस के हत्ते चड़ गया जबकि उसका साथी बाइक से फरार हो गया तो सामने से फ़ी पुलिस किस्ती का वहाँ आरा था तो उसको अपने आपको गिरापाकर देख इसमें से एक वेक्ति ने फाइरिंग कडना शुरू कर दी अर एक वेक्ति भाग निकला जब वेक्ति ने फाइरिंग शुरू की तो हमारे एक शिपाई मोहित को उसमें से कुछ चर्रे लगे जवाब में पुलीस ने आत्मरक्षा में फाइरिंग की तो उसमें से एक वेक्ति गाहल हो गया जब उसको जाकर देखा पुलीस ने और उसके बारे मालूम किया तो वह पत प्रांच की तो पता चला कि उसका नाम मुस्लिम है जो पुत्र जिसके पिता का नाम मजीद है और थावला कर रहने वाला है बिलारी थाने कही है और वागी सब ने